सो, आज हमारे साथ है कार्तिक सर। तो कार्तिक सर ने रिसेंटली आपने चेक किया था हमारे यूट्यूब चैनल पे, हमने वहाँ पर काफ़ी वीडियोस डाले थे, यानी कि जो पिछले फाइव ईयर के जो क्वेश्चंस थे एग्ज़ाम्स के, तो वो सभी सर ने यहाँ पर यहाँ पर डाले थे। हमारा जो GATE exam है वो फेब में होता है। तो आज सबसे पहले इंट्रोडक्शन से पहले सबसे मैं चाहता हूँ कि हम फिर से सर ही की बात हम ज़्यादा सुनेंगे एज़ कंपेयर टू मी, तो मैं ज़्यादा सर ज़्यादा बोलेंगे यहाँ पर। तो let us start, ठीक है। तो सर प्लीज़ सम इंट्रोडक्शन हम चाहते हैं थोड़ा सा।
Uh, thank you very much uh, for giving me this platform as well. ठीक है, so my name is Kartik Kharbanda. I gave uh, GATE in 2014 and secured All India rank 315. And after that I went to IISc Bangalore, completed my masters from there and in the year 2016. And after that I got in-campus placement and worked as a software developer uh, with Dell EMC Corporation. तो वहाँ पे मैं basically C language file system पे काम करता था। सो मेरा मेजर काम जो था वो सी लैंग्वेज में था। सो, वो एक अच्छा एक्सपीरियंस था because I got to know कि सी लैंग्वेज एक रियल वर्ल्ड प्रोडक्ट में आज भी कैसे यूज़ होता है। जबकि जब मैं बीटेक में था तो मेरे को कभी पता नहीं था या कोई बताता नहीं था कि सी लैंग्वेज कोई यूज़ करता है, सब कहते थे कोई यूज़ नहीं करता। बट आज भी सी लैंग्वेज इतनी बेसिक और इतनी इंपॉर्टेंट है, that is why it is in still in GATE जो पूछी जाती है। तो इसलिए मुझे एक रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस मिला उस प्रोडक्ट के साथ और उस लैंग्वेज में काम करने का। Then I have been teaching for the past seven years now, GATE mathematics, GATE C S, mathematics and aptitude subjects. तो this is the brief about me. Yeah.
तो सर अभी सबको पता है कि अभी एग्ज़ाम जो है GATE का वो हार्डली टू वीक्स हमारे पास बचे हैं। तो लास्ट वीक में आपको क्या सजेशंस दे सकते हैं आप स्टूडेंट्स के लिए?
तो uh, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा, uh, आप लास्ट टू वीक्स में मॉक टेस्ट जो है वो हाईएस्ट प्रायोरिटी पे रखिए, ठीक है। I I I have seen lot of students going coming in and asking me, sir मेरे को ये टॉपिक समझ नहीं आ रहा या मुझे ये नहीं आता। देखो, आप एक चीज़ याद रखो, आपको इस टाइम पे ये फोकस नहीं करना आपको क्या नहीं आता, आपको ध्यान क्या रखना है आपको क्या आता है, ठीक है, और आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए। Maximum students, I I I have taught lot of students, और मैं ये कह सकता हूँ कि जितने स्टूडेंट्स मेरे क्लास में आते हैं उसमें से मैं काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं जिनको बोलता हूँ ये अच्छा करेंगे, लेकिन कुछ उसमें से नहीं कर पाते। उसका मेजर रीज़न ये है कि वो दिमाग में ना उनके क्लियर नहीं होता कि एक्चुअली में कौन सा मेरा टॉपिक स्ट्रांग है और कौन सा मेरा टॉपिक वीक है। इसकी वजह से वो क्या करते हैं, पेपर में हर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और वहाँ पे टाइम ख़राब करते हैं। अगर GATE में मेरे को स्टूडेंट्स आके कहते हैं सर नेगेटिव मार्किंग नहीं हो रही, बट आप एक चीज़ याद रखना, GATE के अंदर टाइम मैनेजमेंट मार्किंग से ज़्यादा critical है। अगर आप एक क्वेश्चन में टाइम दे रहे हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन आपने चार मिनट दे दिए और वो गलत सॉल्व किया या नहीं कर पाए, उसका प्रॉब्लम ये होगा आपने चार मिनट खराब किए, वहाँ पे आपको नेगेटिव नहीं मिला, ठीक है, बट चार मिनट खराब किए, वो आप किसी और क्वेश्चन को देते तो वहाँ पे सिली मिस्टेक अवॉइड हो सकता था, क्योंकि आपके पास एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है सॉल्व करने के लिए। So this is one major thing. तो इस चीज़ पे आपका सबसे ज़्यादा फोकस रहना चाहिए, आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए इस टाइम पे कि क्या मेरे स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स हैं, क्या मेरे स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स हैं और क्या मेरे वीक सब्जेक्ट्स हैं, क्योंकि ये आपको एग्जाम के दिन बहुत हेल्प करेगा, because personally this has helped me a lot. ठीक है, this is the point number one. Clear रखो कि दिमाग में, दिमाग में कि आपके कौन से स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स हैं और कौन से वीक टॉपिक्स हैं, first thing. Second thing is you have to focus on accuracy. Paper में अगर आप सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, if you attempt fifty question also और आपकी अगर फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी आ गई तो दैट मीन्स ट्वेंटी फाइव सही है और ट्वेंटी फाइव गलत है। अब देखो वो ट्वेंटी फाइव गलत में ना दो प्रॉब्लम है, एक आप नेगेटिव मार्किंग ले रहे हो और दूसरा आपने टाइम भी तो खराब किया। आप वो ट्वेंटी फाइव गलत ना करने के बजाय अगर प्रॉपरली आइडेंटिफाई कर लेते तो आप, मैं कहता हूँ पांच या छह क्वेश्चन उसमें से सॉल्व करते, जो सिली मिस्टेक अवॉइड हो जाती तो वो छह क्वेश्चन और सही हो जाते उन ट्वेंटी फाइव में से, बाकी नाइनटीन छोड़ दो। तो आप थर्टी वन क्वेश्चन सही करो, एक्यूरेसी अच्छी रखो और आपके डिसेंट मार्क्स आ जाएंगे, which is more than enough कि आप कट ऑफ क्लियर एटलीस्ट कर पाओ। ठीक है, उसके बाद उस चीज पे बिल्डअप करना होता है और ये सारी चीजें आपको मॉक टेस्ट में करनी होती है। दिस इज द ब्रीफ कि क्यों एक्यूरेसी इंपॉर्टेंट है। तो आपको ये मॉक टेस्ट में एनालाइज करना है कि यस एक्यूरेसी मेरी कितनी आ रही है, ठीक है, और दूसरी चीज एक्यूरेसी के साथ साथ आपको सिली मिस्टेक्स का ध्यान रखना है, क्योंकि सिली मिस्टेक एक ऐसी चीज है जो अवॉइड कर सकते हो। अगर GATE में, मैं आज भी अगर GATE लिखूं तो मैं ये नहीं कहता कि मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकता हूं, ठीक है, बट मैं ये कहता हूं कि मैं सिली मिस्टेक अवॉइड कर सकता हूं क्योंकि वो एक ह्यूमन एरर है। अगर मैं आपको टाइम ज्यादा दूंगा तो आप वो सिली मिस्टेक अवॉइड कर सकते हो, तो उसका हमें ध्यान रखना है। कोई कंसेप्ट अगर नहीं आता तो आप ये देखो, अगर कोई कंसेप्ट बाहर से आता है तो सारे स्टूडेंट्स को नहीं आता, तो उसमें सारे एक बराबर है। एंड GATE कॉलेज लेवल का एग्जाम तो है नहीं, GATE है कॉम्पिटेटिव एग्जाम। इधर रिस्पेक्ट, किस रिस्पेक्ट में कौन कितना स्कोर कर रहा है उस हिसाब से आपकी रैंकिंग आती है। तो अगर पेपर बहुत हार्ड आया तो हाईएस्ट टॉपर ही सेवेंटी लाएगा, तो आप भी अगर सेवेंटी ला रहे हो आप टॉपर हो गए, और अगर पेपर इजी आया तो आप टॉपर नाइन्टी लाएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, सिली मिस्टेक्स अवॉइड करो, और ये प्रैक्टिस सारी मॉक टेस्ट में रहनी चाहिए। तो अभी लास्ट के टू वीक्स रह गए हैं। फर्स्ट पॉइंट, दिमाग में क्लियर रखो स्ट्रॉन्ग और वीक टॉपिक्स का। सेकंड पॉइंट, एक्यूरेसी इंप्रूव करने की कोशिश करो। For me I will advise a good a person who really wants to get into top IITs, top seven IITs और IISc should have an accuracy of at least ninety percent. ठीक है, और अगर आप फिफ्टी क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करते हो नाइंटी परसेंट एक्यूरेसी के साथ, आप अपने गोल पे रीच कर जाओगे, दैट इज श्योर. ठीक है, तो ये दो पॉइंट है जो मैं कहना चाहता हूं कि स्टूडेंट्स को इस टाइम पे जरूर फोकस करना चाहिए। And third thing is आई थिंक वो पॉइंट मेरे को सबसे पहले बोलना चाहिए था, दैट इज योर हेल्थ। ठीक है, हेल्थ और एक रूटीन, एक मैकेनिकल रूटीन इस टाइम पे फॉलो करना है, क्योंकि आपका ब्रेन जो है ना, वो अगर आप उस पर कुछ भी अपनी बॉडी पे कुछ डिफरेंट चीज डालते हो ना, वो उस पर रिएक्ट करती है। तो आपको क्या करना है, एक मैकेनिकल रूटीन फॉलो करना है जिससे ब्रेन को पता लग जाए कि यस, अगर नाइन टू ट्वेल्व का टाइम है, इस टाइम पे मैं रोज GATE दूंगा तो मेरा ब्रेन फुल, अ, स्पीड पे और फुल फंक्शन पे काम करना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको डिलेज आ रहे हैं या आपका दिमाग कहीं और जा रहा है उस टाइम पे। तो एक मैकेनिकल रूटीन फॉलो करना इस टाइम पे ज़रूरी है। अ, एंड मॉक टेस्ट आप अपना उसी टाइम दें जिस टाइम पे आपका एक्चुअल GATE exam है, ताकि ब्रेन को पता होगा यस एवरी डे इतने बजे ये बंदा टेस्ट लिखेगा तो आई शुड बी रेडी। ठीक है, तो ये खुद को प्रिपेयर करना है for the test day. And these are separate concept जो पढ़ते हैं, जो आप क्लासेस में पढ़ते हैं, that is these things are separate, uh, from those things. तो ये एक, ये कुछ चीजें हैं जो एक टॉपर और, uh, एक GATE टॉपर और एक कॉलेज टॉपर में डिफरेंस, uh, डिफरेंशिएट करने में हेल्प करती है।
तो, अ, सर मैंने देखा है कि काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो टेस्ट सीरीज़ भी अप्लाई करते हैं, राइट? तो टेस्ट सीरीज़ अभी आपको पता है कि हमारे पास हार्डली टू वीक्स हमारे पास बचे हैं, तो क्या स्टूडेंट्स को इस मोमेंट पे यहाँ पर स्टूडेंट्स को टेस्ट सीरीज़ की प्रैक्टिस करनी चाहिए इस समय पर स्टूडेंट्स को? अगर करना चाहिए तो क्या सजेशंस आप दे सकते हैं?
तो मैं यही बोलूँगा, टेस्ट सीरीज अगर आप लेते हो बुरी चीज़ नहीं है, लो, ठीक है, बट उसमें एक चीज़ ध्यान रखो, इस टाइम पे आपको सिर्फ फुल मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने हैं, सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज, ये सब मल्टीपल टॉपिक्स कोई नहीं, कुछ नहीं, आपको सिर्फ मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना है। And I will advise everyone one mock test per day. ठीक है, तो मैं अपने स्टूडेंट्स को भी ये एडवाइस करता हूँ कि आप मॉक टेस्ट जैसे नाइन थर्टी टू, अ, ट्वेल्व थर्टी का टाइम है, मॉक टेस्ट तो टाइम पे दिया, ठीक है, जाओ ब्रेक लो, थोड़ा ब्रेन को रेस्ट दो, क्योंकि आपके ब्रेन ने अभी मैराथन रन की है तीन घंटा। ठीक है, आपको समझना चाहिए अगर आप तीन घंटे एक मैराथन रन करते हो आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा खत्म हुई है, तो ब्रेन को रिवाइव करो। उसके बाद इवनिंग में या लेट आफ्टरनून में यू स्टार्ट एंड रिवाइज के how you could have got more marks in that mock test, आपने कहाँ क्या गलती की, कहाँ पे आप इंट्यूटिवली चीजें आंसर करके वहां और मार्क्स फेच कर सकते थे। तो एक मॉक टेस्ट जब आप देते हो उसमें आपका गोल पता है क्या होना चाहिए, सिर्फ ये कि आपको maximum marks स्कोर करने हैं। अगर आप कहते हो कि मेरे को इंट्यूटिवली लग रहा है कि आंसर ठीक होगा, टिकट उसको करो, क्योंकि वही इंट्यूशन ना आपकी GATE में भी काम आएगी। आप कॉन्फिडेंट हो गए क्योंकि मॉक टेस्ट आपने जैसे दस मॉक टेस्ट दिए, in all those ten mock tests you were confident कि yes, your intuition was right every single time. So use that intu-, intuition, use that tool in your GATE exam as well. तो मॉक टेस्ट में we do all these kind of different things to train ourselves कि हम मैक्सिमम स्कोर कैसे करें GATE में। ठीक है, अगर उनको सिर्फ कंसेप्ट्स पे फोकस करना होता तो वो सब्जेक्टिव पेपर रखते, ऑब्जेक्टिव नहीं रखते। ऑब्जेक्टिव रखा है इसका मतलब ये है they want.
you to find shortcuts, to find easier ways to solve up a problem जिसका ट्रेडिशनल वे भी है, राइट? तो ये चीज़ों पे हमारे को बहुत ज़रूरी ध्यान देना होता है जब हम एक मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं।
सर जब आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे थे, आपने, अ, GATE की जब आपने, आपने 2014 में आपने एग्ज़ाम दिया था और आपका रैंक, आपका काफ़ी अच्छा रैंक आया था उस समय पर आपने, तो आपने पूरा रूटीन कैसा रहा था, आपने क्या किया उस समय पर जो स्टूडेंट्स को इस मोमेंट पे आप बोल सकते हो कि भाई मैंने एग्ज़ाम दिया तो मैंने क्या किया, मतलब कुछ स्टूडेंट्स ने कुछ, अ, फूड में क्या खाना है, आपको किस समय पर उस मोमेंट पे आपने कौन से एग्ज़ाम्स आपने हैंडल किए थे, क्या क्या किया उस, उसके लिए?
uh, मतलब ये थोड़ा सा सबको अजीब लगेगा, but, uh, I will share my personal experience. मैंने शायद GATE की तैयारी तीन महीने में की थी, मतलब मैंने कोई मेजर ऐसा नहीं किया। I got some campus placement in my B Tech, ठीक है, बट ये हुआ कि उस टाइम पे थर्टीन में there was some recession and all, तो काफ़ी कंपनीज ने मेरे सीनियर्स को भी चांस uh, नहीं दिया था, तो हमारा आने का चांस ही नहीं था। तो देन आई शॉर्ट लिस्टेड कि मैं कौन सा आगे क्या कर सकता हूँ। सो आई थॉट ठीक है एम टेक दे देते हैं। I was not really serious, that is my personal opinion, मैं किसी को नहीं बोलता है फॉलो करने को, it's a very dangerous thing, ठीक है। तो मैंने तीन या चार महीने में आई थिंक तैयारी की होगी। उसमें I I would say last twenty days were the most critical, क्योंकि उस टाइम पे मैंने क्या किया, I separated out things that I want to definitely attempt in the GATE exam and things that I don't want to attempt, ठीक है। वही चीज़ मैं मॉक टेस्ट में फॉलो करता था। तो मेरा एक्चुअली एक ट्वेंटी फोर आवर शेड्यूल होता था। In last twenty to thirty days it was just like कि I will work for six to eight hours until I can, ठीक है। Then I use to sleep for three to four hours, ठीक है, and then again work for six to eight hours. तो मैं ऐसे टेन ट्वेल्व आवर्स नहीं काम करता था, and I don't use to sleep for eight hours. तो मैं एट आवर्स को फोर फोर में स्लीप uh, करके I use to rest, and that is how in one day I use to do twice the amount of work जो भी, जो कि एक टॉपर या एक बहुत अच्छा स्टूडेंट एक दिन दो दिन में करेगा, मैं उतना काम एक दिन में खींच पाता था। बट रिमेंबर, मैं काम वही करता था, that was mostly revisions, revisions and practicing question, क्योंकि अगर आप उस टाइम पे कोई नया टॉपिक लोगे ना तो आपके ब्रेन का ज़्यादा फ्यूल लगेगा। तो मैं अपने फ्यूल को ऑप्टिमाइज करता था कि मेरे को क्या करना है, कितना करना है, कैसे करना है, उस चीज़ पे बड़ा ध्यान रखता था ताकि मैं एक दिन में ज़्यादा काम खींच पाऊँ एक नॉर्मल स्टूडेंट से।
राइट। तो सर आपने बीटेक कहाँ से किया था? बिकॉज काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसा बोलते हैं कि सर मैं तो बहुत, मेरा जो बीटेक जिस कॉलेज में हुआ था वो तो बहुत अच्छा नहीं था, या फिर आप ऐसा कुछ काफ़ी
मेरा भी कोई बहुत अच्छा नहीं था। मैंने आईपी यूनिवर्सिटी से किया बीटेक, दिल्ली में, IP university under Surajmal. So it was not a very good college और इन्वायरमेंट भी ऐसा कुछ नहीं था कि बहुत प्रोडक्टिव हो या कुछ है। So I am from I say a third tier college, and या the preparation that I have done, has helped me कि मैं uh, जाके IISc में सर्वाइव करूँ। This is one more point that I want to mention over here. तो स्टूडेंट सोचते हैं कि इतना रिगरस तैयारी क्यों करनी चाहिए। देखो, आप ये समझो कि आप जो अभी तैयारी कर रहे हो, ठीक है, लास्ट ट्वेंटी डेज में, थर्टी डेज में, फोर्टी डेज में जो तैयारी करोगे वो ट्रेलर है।
राइट,
ये ऐसे ही काम आपको IISc में या आईआईटी में दो साल करना है।
राइट,
तो अगर आप ट्रेलर आपको पसंद नहीं आया तो मूवी पसंद नहीं आएगी, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल,
तो इसलिए ये आपकी एक प्री ट्रेनिंग पार्ट है ये देखने के लिए कि आप एक्चुअली उधर सर्वाइव करोगे या नहीं, क्योंकि I have seen lot of students backing out in the first semester and वो बैकआउट कर लेते हैं and they leave the degree, नहीं कर पाते क्योंकि the pressure is enormous, it's it's huge.
करेक्ट, राइट
So you have to really really train yourself here ताकि आप वहां दो साल सर्वाइव कर सको। एंड जब आप दो साल के बाद वहां से निकलोगे तो आप इतने स्ट्रांग बन जाओगे कि आपके लिए आठ दस घंटा पढ़ना इट विल बी लाइक रोज का काम है।
राइट, इजी रहेगा।
इट वोंट बी लाइक बहुत हैवी हो जाएगा कि मैं थक गया हूं। You can, and in fact you can study for ten hours every day for maybe eight to ten days without taking break. आपकी इतनी कैपेसिटी बन जाएगी। तो ये सारे एक ट्रेनिंग पार्ट है।
मैंने भी कसम प्रिपरेशन में जब स्टूडेंट को पढ़ाता था तो मैंने देखा था कि स्टूडेंट्स की प्रिपरेशन में ना आपको तीन घंटे का एग्ज़ाम है तो आपको प्रिपरेशन के टाइम पर भी आपको हर दिन प्रैक्टिस होना चाहिए तीन तीन घंटे की बैठने के लिए, राइट, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
एग्जैक्टली. और सर मैं तो ये कहता हूँ कि तीन घंटे में सिर्फ आपको एग्जाम नहीं देना, आपको ये करना है कि पूरी दिन की एनर्जी, पूरे दिन का फ्यूल, पूरे पूरा ब्रेन का फ्यूल वो तीन घंटे में आपको चैनलाइज करना है।
तीन घंटे के अंदर पूरा हो जाए, राइट राइट
उसके बाद आप में खड़े होने की भी हिम्मत नहीं होनी चाहिए। इतना अगर आप लगा दोगे ऐसे, that means this is the maximum effort that you have put, और इससे ऊपर आप कुछ नहीं कर सकते। देखो रिजल्ट आएगा नहीं आएगा, कैसा आएगा, luck also plays its role, ठीक है, बट आप अपनी तरफ से ये रिग्रेट ना रखो कि आ, मैं थोड़ी और मेहनत करता या थोड़ा और अच्छा प्रिपेयर करता तो I could have scored more. आपको ये रिग्रेट नहीं होना चाहिए। दैट इज वन थिंग जो आप नहीं जी पाओगे उसके साथ। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ध्यान में रखना कि इस टाइम पे जो जो स्टेप आप ले सकते हो, ह्यूमनली पॉसिबल है, उनको लो।
राइट। मैंने देखा था कि मैंने जब GATE exam दिया था तो मैंने 2011 में दिया था, राइट। अब मैंने देखा है कि टाइम से टाइम तक जो एग्ज़ाम जितने नंबर स्टूडेंट्स आते थे वो अब बढ़ते जा रहे हैं, राइट। पहले एवरेज था कि कोई सिक्सटी के मार्क्स के अराउंड वो टॉप टेन में आ जाते थे, लाइक सिक्सटी फाइव मार्क्स करने के बाद स्टूडेंट्स अराउंड वहाँ पर टेन, लेकिन इस समय पर ऑलरेडी जो है रिजल्ट आ रहे हैं स्टूडेंट के वो एट्टी से अबव जा रहे हैं। तो ऐसा कुछ ऐसा रीज़न क्या हो सकता है कि कंपटीशन ज़्यादा हो गया है क्या, व्हाट डू यू फील की?
आई विल से एक तो देखो GATE जो है वो अनलिमिटेड टाइम्स दे सकते हैं, तो जो बच्चा तीन साल से तैयारी कर रहा है, ठीक है, वो भी दे देगा, और जो बच्चा एक साल से कर रहा है वो भी देगा।
राइट राइट राइट, वो भी करेगा बिल्कुल,
तो तीन साल वाले की तैयारी आप, मैं कितना भी पढ़ लूँ, तीन महीने वाले का comparison, I can not compare a student who is preparing for 3 months with a student who has prepared for 3 years, क्योंकि उसके साथ उसके 3 इयर्स का सक्सेस नहीं, फेलियर का सारा एक्सपीरियंस है जो मुझे नहीं पता वो कहाँ कहाँ, क्योंकि हम फेलियर से सीखते हैं, सक्सेस एंजॉय करते हैं, सीखते फेलियर से।
Right. Right. बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उसके पास इतना फेलियर है ना कि वो 3 महीने वाले को कभी समझ नहीं आएगा कि ये कहाँ कहाँ मैं, मैं प्रॉब्लम में पड़ सकता हूँ।
हम्म। राइट।
वो बंदा अपनी हर प्रॉब्लम को एक वे आउट निकाल चुका है क्योंकि उसने सारी प्रॉब्लम्स फेस की हैं।
बिल्कुल।
तो इस वजह से क्या हो रहा है, GATE का, अ, जो, अ, प्रिडिक्शन है, पेपर प्रिडिक्शन है, वो ईजी होता जा रहा है, क्योंकि एक तो स्टूडेंट्स हो गए कि और ज़्यादा इन्फॉर्म्ड है, ऊपर से आप हर साल देखोगे जैसे डेटा स्ट्रक्चर्स में एक टॉपिक है मिनिमम स्पैनिंग ट्री, हर साल आपको पता है एक क्वेश्चन आएगा, हर साल एक क्वेश्चन आना है उसमें।
बिल्कुल।
तो प्रिडिक्टेबिलिटी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है ना, जिस वजह से, अ, अ, आप कह लो सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स या जो भी तैयारी करवाते हैं, they can really give you in a test series ना, जो मॉक टेस्ट देंगे वो GATE exam के बहुत करीब भी हो सकता है।
राइट।
तो इसलिए आई थिंक 2021 में उन्होंने जो GATE में एडिशन किया सिलेबस का, I think this this, this is a good thing, क्योंकि इससे क्या होगा, एकदम से, अ, कंट्रोल इधर से उधर हो जाएगा। जैसे कंपाइलर में उन्होंने इतने टॉपिक्स ऐड किए हैं कि right now if I want कि मैं पार्सिंग पूरा हटा सकता हूँ and I can give you topics from, uh, questions from live variable analysis. तो उससे क्या होगा, अब कुछ ही लोग कर पाएँगे और उसकी वजह से अब डिप होगी जो टॉपर की या एवरेज जो GATE में आते थे, तो वो अब धीरे-धीरे कोशिश करेंगे कि इसको नीचे लाया जाए, क्योंकि this is not very healthy.
Right.
80 marks आप ला रहे हैं, 90 मार्क्स आप ला रहे हैं, personally for me I will say this is not very healthy.
Right.
एक टॉपर होता है तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि सबके 90 मार्क्स आ रहे हैं, That means, uh, the paper is easy, then, uh, competition और हैवी हो जाता है, that, that's not a good thing.
Right. अभी रिसेंटली आप चेक कर रहे थे कि हमारे पास जो GATE के exam है तो वहाँ पर, अ, जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑलमोस्ट मतलब गवर्नमेंट ने GATE के अंदर कुछ चीज़ें हटाए हैं, कुछ सब्जेक्ट्स भी हटाए हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि, अ, एवरेज, एवरेज जो स्टूडेंट्स स्कोर कर रहे हैं ऑल इंडिया रैंक 1 पे तो वो 84, 86 के आसपास चल रहे हैं। तो ऐसा भी हो सकता है आगे टाइम पे आई थिंक 90 के आसपास भी इजी हो सकता है, क्योंकि जैसे मैकेनिकल में लगभग ऐसा होता है, मैकेनिकल में 90 से ऊपर स्कोर होते हैं यहाँ पर, तो आई थिंक काफ़ी टाइम तक इससे फ़र्क पड़ेगा काफ़ी टाइम से।
जी बिल्कुल हो सकता है। यस, हाँ, थोड़े, थोड़ा उनको जैसे, अ, हर 2-3 साल में they would have to revise syllabus so that the paper itself is not really predictable, ताकि स्टूडेंट्स क्या करते हैं अपने शॉर्ट नोट्स बना लेते हैं और पेपर में चले जाते हैं एंड स्कोर कर लेते हैं।
Right.
That's, that's a very good thing, आप स्कोर कर पा रहे हो, that's a very good thing. But एक चीज़ आपको ये भी ध्यान रखनी है, देखो जब आप लोग IISc जाओगे, मैं बता रहा हूँ IISc is way different from जो आप प्रिपरेशन करते हो, ठीक है।
Right.
वहाँ पे आपको रिसर्च पेपर्स बोले, बोलने, बोलेंगे वो लोग पढ़ने को, और जब आप एक रिसर्च पेपर शुरू करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि उधर लिखा क्या है, उसके लिए आपको 10 रिसर्च पेपर और देखने पड़ेंगे and you have 1 day to understand that question.
Right.
I have personally spend 2 to 3 days understanding one question, ठीक है।
Right.
तो इतना टाइम लगता है। तो कहने का ये सारा, uh, if, if I want to summarize from this is that if I increase the level of exam then आपका प्रिपरेशन और हार्ड हो जाएगा, जिससे आपकी IISc में लाइफ ईजी हो जाएगी। That is what I want to say. अगर प्रिडिक्टेबिलिटी एग्जाम की कम हो जाती है तो।
तो अब सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं, देखो ऑब्वियसली दो वीक्स ही बचे हैं हमारे पास। अब काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका एग्ज़ाम क्लियर हो गया, राइट?
जी,
अब उसके बाद हमें प्रिपरेशन आगे कैसे क्या करना चाहिए उसके लिए?
तो एक बार आपका एग्जाम आपने दे लिया, you have put your best efforts. अच्छा, one more thing, the things that you have to focus on on the day of exam, ठीक है? तो आप देखो, सबसे पहले तो जिस दिन आपका एग्जाम है आप जाओ आराम से, ईट प्रॉपर फूड, ठीक है? क्योंकि हमारा ब्रेन जो है पूरी बॉडी का I think sixty to seventy percent energy use करता है और ब्रेन के लिए इंस्टेंट एनर्जी की ज़रूरत रहती है, नहीं तो आपका ब्रेन फंक्शन नहीं करेगा, हेडेक होगा, डिजीनेस होगी, ठीक है? आप अपने साथ थोड़ा फूड भी कैरी करो जिसका सेंटर काफ़ी दूर है उसके यहाँ से एंड ट्रैवलिंग टाइम ज़्यादा है, तो you carry some food with you as well. जो भी बिस्किट है, कुछ भी है, कैरी, ठीक है? उस दिन के लिए थोड़ा अवॉइड कर लो, अगर आप थोड़ा हेल्थ कॉन्शियस भी हो, बिस्किट वगैरह कुछ भी रख सकते हो अपने पास कि आपके पास एंड मोमेंट पे you should have some glucose thing to eat. This is one thing. Second thing is, जब भी आपका एग्जाम आए, एग्जाम के टाइम आपको ये ध्यान रखना है, आप अगर किसी क्वेश्चन में स्टक होते हो, ठीक है, तो उस पर आपको टाइमली नेक्स्ट क्वेश्चन पे शिफ्ट होना है। अगर आपको लगता है कि ये मेरा स्ट्रॉन्ग टॉपिक का क्वेश्चन है बट ये सॉल्व नहीं हो पा रहा है, तो आपको टाइम ध्यान रखना है। आप ईगो पे मत ले लेना कि नहीं मैं तो ये सॉल्व करूंगा, कि हम भी लेंगे, हम भी लेंगे ईगो पे, बट प्रॉब्लम ये है वो तो ईगो पे लेके अगर आपने थर्टी मिनट्स में सॉल्व कर, कर भी लिया और सही भी निकल गया, तो बाकी जगह ना सिली मिस्टेक होने के चांस बढ़ जाते हैं।
काफ़ी स्टूडेंट्स को देखा है मैंने, ऐसे ही करते हैं कि आधा आधा घंटा लगा देते हैं।
तो मैं कहता हूं अगर आपको एक क्वेश्चन हार्ड लगता है ना तो उसको एक बार में पढ़ो, और अगर आप किसी टॉपिक में बहुत अच्छे हो ना तो आपको समझ आ जाएगा कि आपने ये टाइप का क्वेश्चन पहले प्रैक्टिस किया है या इस टाइप का क्वेश्चन कभी देखा ही नहीं है। तो अगर आपको फर्स्ट टू रीड्स में वो क्वेश्चन लगता है कि यार ये समझ नहीं आ रहा ढंग से, तो अभी के लिए उसको स्किप कर दो, चाहे वो आपका स्ट्रॉन्ग टॉपिक में से ही क्यों ना हो, उसको स्किप कर दो, अगले पे जाओ। आप एक चीज याद रखना, GATE पेपर की डिफिकल्टी थ्रू आउट सेम रहती है, बट उसमें ये होता है कभी कभार वो लोग क्या करेंगे, टेन क्वेश्चंस मीडियम डिफिकल्टी के डाल देंगे, कभी कभार थ्री क्वेश्चंस वेरी हार्ड डाल देंगे। तो उनका वेरी हार्ड डालने का यही मतलब है कि आपको ये क्वेश्चंस एंड में सॉल्व करने हैं, ये क्वेश्चन स्टार्टिंग में सॉल्व करके they they set up traps in you. तो this is a very good example that I tell to my students के GATE is all about setting traps. वो आपके लिए बहुत सारे ट्रैप सेट कर देते हैं, you are just a rat, आपका काम क्या है उन ट्रैप से बचना, बस
तो क्वेश्चन तो सारे बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन बस उसको ट्रिक थोड़ा सा ऐसा रहता है।
बस। वो आपके लिए ट्रैप सेट करेंगे। अब ऑप्शंस में ट्रैप सेट करें, क्वेश्चंस में करें, अगर आप ट्रैप सारे आइडेंटिफाई करते हो आप टॉपर हो GATE के, that is the final thing. और वो हर जगह ट्रैप आपके लिए सेट करते हैं, कई जगह नहीं करते, कई जगह करते हैं, आपको ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है।
अब ऐसे कुछ स्टूडेंट्स हैं जो जैसे 2021 का एग्ज़ाम भी होने वाला है, अब ऐसे कुछ स्टूडेंट्स हैं जो 2002 यानी कि अगले साल के लिए प्रिपरेशन करेंगे, राइट?
22 के लिए जी।
बिकॉज आप सभी पता है कि हम एग्ज़ाम जो है वो थ्री, अ, जो बीटेक करने के लिए आपको थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
तो ऑब्वियसली जो हमारा जो नेक्स्ट ईयर है 2022 थर्ड ईयर में स्टूडेंट्स होंगे, तो इस मोमेंट पे आप उनको क्या सजेशन दे सकते हैं उनके लिए कि क्या कर सकते हैं 2022 के लिए?
अगर आपने GATE का एग्ज़ाम फिल किया है तो मैं डेफिनेटली कहूँगा दे के आओ, ठीक है।
हाँ, ओके, राइट,
मतलब क्योंकि नहीं, कई स्टूडेंट्स कहेंगे सर अभी तो हम थर्ड ईयर में हैं तो, वी रियली डोंट वांट, हम GATE एक ही बार देंगे।
हाँ, राइट,
देखो फेलियर से कभी डरना मत। I share one thing with you, मैंने GATE 2013 में भी दिया था घर पे पढ़ के, nothing, I, I just prepared for 1 month but I secured 5000 rank.
हम्म, right, right, Right,
वो मतलब किसी का मैंने कहीं से कुछ सिलेबस उठा लिया, 30-40 डेज की तैयारी कर ली, पेपर दे के आ गया, नथिंग सीरियस, जितना हो सका मेरे से मैंने दिया, मैंने टेस्ट सीरीज वगैरह कुछ भी नहीं दिया था, ठीक है।
हम्म, राइट,
तो बेसिकली क्या होता है, वो GATE में जब जाओगे ना, वो एक इन्वायरमेंट एक्सपीरियंस करना बहुत ज़रूरी है। तो अभी उसको ना मिस मत करना। अगर आपको लगता है कि आप नहीं स्कोर कर पाओगे या आप कट ऑफ भी नहीं क्लियर करोगे, तो भी मैं कहता हूँ जाओ, एक्सपीरियंस लो उस इन्वायरमेंट का, ताकि next year you are better prepared for that environment.
Right,
कुछ तो एक्सपीरियंस होगा, कुछ तो एक्सपीरियंस होगा ना, वो इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल, बिल्कुल, राइट। तो, अ, सर हमने देखा था कि आपने हमने काफ़ी सारे वीडियोस वहाँ पर डाले हैं, लाइक लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चंस हमने किए थे। तो, अ, अब स-, हमें पता है कि GATE की प्रिपरेशन के लिए आप लास्ट 27 ईयर के क्वेश्चन स्टूडेंट्स करते हैं, तो कितने ज़रूरी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को और कितने सालों तक? जैसे कि क-, अभी हम लोग प्रिपरेशन आप चेक कर रहे हैं कि हमने कई बार ऐसा कोई सब्जेक्ट्स हटा दिए हैं, कुछ ऐड किया गया है, इस तरीके से होता है। तो पिछले 10 सालों तक ही ज़रूरी है या फिर पूरे 27 ईयर्स के या 30 ईयर्स के क्वेश्चंस करने चाहिए, कितने करने चाहिए उसमें से?
Right, so this is a very good question, क्योंकि क्वेश्चंस का तो कोई एंड नहीं है, है ना।
राइट, राइट,
कितने भी चाहो आप प्रैक्टिस कर सकते हो, तो और रिविजन्स का भी कोई एंड नहीं है।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल,
तो आपको पता होना चाहिए कि कहाँ फुल स्टॉप है, कहाँ तक ज़रूरी है, इतना तो करना ही चाहिए, तो मिनिमल कितना है।
राइट,
तो आई वुड से कि आप 2004 2005 से लेके चलो, क्योंकि, अ, 2000 उससे पहले ना, अ, जो क्वेश्चंस आते थे, एक तो बहुत डिफरेंट होते थे, डिफरेंट तरीके से पूछे जाते थे जो अब नहीं पूछे जाते।
बिल्कुल,
एंड सेकंड, कुछ टॉपिक्स अभी भी ऐसे हैं, जैसे if I talk about computer science, कुछ टॉपिक्स उसमें अभी भी ऐसे हैं जिसमें 2017 में, सेवन में, 2007 में जो GATE के क्वेश्चन बने थे, बहुत ही क्वालिटी क्वेश्चंस थे।
राइट, राइट,
तो वो आई थिंक, uh, जब भी आपको कोई सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है ना, हम उसी में से टॉपिक्स, उसी पेपर में से क्वेश्चन उठा के एग्जाम्पल्स के, uh, एग्जाम्पल्स के तौर पे करवाते हैं, क्योंकि वो बहुत क्वालिटी क्वेश्चंस थे। एंड आई थिंक वो एक पेपर था जो I will say that form the base foundation 2007-2008, बहुत क्वालिटी पेपर था।
राइट, राइट,
तो आई थिंक 15 ईयर के क्वेश्चंस जो है स्टार्टिंग 2005-2006 काफ़ी अच्छे रहेंगे आपकी प्रिपरेशन के लिए। वो आपको हर एक ट्रिक, हर एक, अ, जो उन्होंने ट्रैप सेट किया है वो आपको आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए एटलीस्ट उनकी। But if you have more time and, uh, if I talk about GATE 22 as well, तो अगर आपके पास टाइम है डेफिनेटली आप, uh, जाओ। बट, uh, एक चीज़ और, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है ना वो एक्स्ट्रा चीज़ें बहुत करते हैं। तो पहले ना देखो, फोकस करो जो जो चीज़ें एक्चुअली पेपर में आनी है, जिनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, ठीक है। अब अगर कोई मेरे से पूछे आ, सर टू वे कंपाइलर कैसे काम करता है या क्रॉस कंपाइलर कैसे काम करता है, देखो क्रॉस कंपाइलर जब नहीं पूछा तो पहले आप क्या करो, पार्सिंग पढ़ो ढंग से, क्योंकि वो पूछा है, ठीक है। उसके बाद अगर आपका पूरा वो सब्जेक्ट का कवर हो गया है and then you think you have time and you have effort and आप अप्लाई कर सकते हो, तब आप क्रॉस कंपाइलर ये सब चीज़ें पढ़ो या असेंबलर पढ़ो, जो चीज़ें GATE में नहीं आनी या पहले आ चुकी हैं लेकिन अब नहीं आनी। तो इन चीज़ों का बड़ा ध्यान रखना है, आपको फोकस रखना है कि किस टाइम पे क्या चीज़ करनी है, और एक बार उतना प्रिपरेशन हो जाए देन वो चीज़ें करो जो जिनकी प्रोबेबिलिटी पेपर में आने की बहुत कम है।
राइट। सर जैसे uh, आपने IISc Bangalore से आपने एमटेक किया था आपने, तो उसके लिए अब देखा स्टूडेंट्स का पता है कि आपको टॉप 45 marks 45 रैंक से ही आपको मिलेगा, राइट। तो अब आपने इंटरव्यू किस तरह से रहा वहाँ पर और किस तरीके से आपने प्रिपरेशन की थी IISc Bangalore के लिए, तो कैसे कैसा एक्सपीरियंस रहा था आपका सर?
तो अच्छा ठीक है, तो बेसिकली सर ने आपने जो क्वेश्चन पूछा तो इसका मतलब यही हो गया अब हम जंप करते हैं रिजल्ट्स पे, राइट।
राइट राइट
तो आ, तो वन थिंग इज आपने GATE का पेपर दे दिया, अब नेक्स्ट थिंग क्या है, रिजल्ट आने के बाद क्या है ना, रिजल्ट आने के बाद क्या। तो नाउ इफ़ आई से कि रिजल्ट आने के बाद भी आपको अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखनी है तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, राइट।
बिल्कुल। Right
तो बेसिकली इसमें अब अब क्या करना होता है, जब रिजल्ट आ जाता है तो there are two ways to get admission into if I if I may say like top seven IITs and IISc, क्योंकि मैंने एनआईटी का फॉर्म ही नहीं भरा था। जब एनआईटी के फॉर्म की डेडलाइन निकलनी थी उससे पहले I got admitted to IISc, तो मैंने इसलिए फॉर्म नहीं भरा, so I don't have experience over there, right.
okay right
तो इन एट कॉलेजेस में क्या रहता है, एक है डायरेक्ट एडमिशन। अब डायरेक्ट एडमिशन में ना आप डिपार्टमेंट देखते हो, अच्छा इस डिपार्टमेंट में इतनी रैंक पे, जैसे आप, आप कंप्यूटर साइंस की बात करें तो वहाँ कंप्यूटर साइंस ऑटोमेशन डिपार्टमेंट है IISc में, तो वहाँ टॉप सिक्सटी में आपको डायरेक्ट एडमिशन मिलता है एमई में, मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग उनका प्रोग्राम है एमई में, ठीक है।
right correct
अब उनके पास एक कोर्स है एमएससी, एमएससी है वो भी इक्विवेलेंट कोर्स है, वो आई नॉट से कि वो एमई से नीचे है या ऊपर है, वो इक्विवेलेंट है एमई के, लेकिन उसमें एडमिशन जो होता है दैट इज थ्रू इंटरव्यू.
right correct correct right
अगर आप GATE के टॉपर भी हो तो भी आपको इंटरव्यू प्रोसेस के थ्रू जाना है।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि कुछ सीट्स रहेंगी डायरेक्ट रैंकर्स के लिए उसके बाद इंटरव्यूज, नहीं, वो पूरे प्रोग्राम में ही इंटरव्यू के थ्रू लेते हैं।
Right
ऐसी एक डिपार्टमेंट है IISc में, department of computational and data science, जहां से मैं हूँ।
okay
So previously it was called super super computer education and research centre.
right
So uh, वो that is similar to your computer science, that is basically computational science in which I have done my masters.
Okay.
तो वहाँ पे भी if you want to get admission, direct admission, MTech या एमएससी, दोनों में you have to go through the written process. अगर आप GATE के टॉपर भी हो तो भी रिटन प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। <clears throat> तो मेरे uh, मेरे टाइम पे there were I think 650 और 700 students which appeared from across the branches, that was in my department.
Right.
तो उसमें से आई थिंक रिटन हुआ था, रिटन के बाद 74 got shortlisted for interview and interview के बाद there were only 15 seats. तो 15 सीट्स आफ्टर interview, तो उसमें there are total 15 seats जो आपको एंड में मिलेंगी। तो ये सारी 15 seats are filled using indirect approach, जो रिटन प्लस interview. अब कई जगह सिर्फ रिटन होता है, कई जगह ओनली इंटरव्यूज होता है। अब आईआईटी दिल्ली का मेरे टाइम पे GATE स्कोर था 800, जहां पे वो इंटरव्यू कट ऑफ कर रहे थे। IIT Kanpur is also there, जहां पे uh, मतलब I think this is this information is from 2014। So IIT Kanpur है जहां पे डायरेक्ट एडमिशन और इनडायरेक्ट एडमिशन दोनों होता है एमटेक में। आईआईटी बॉम्बे है जहां पे आपको आरए मिलता है, that is research assistant, that's I think a three year three year degree and उसमें आप एमटेक कर सकते हो, that is also through interviews.
Three years, three years. Okay.
तो ये काफ़ी सारे हैं जहां पे आप अप्लाई कर सकते हो, बट आपको ये ध्यान रखना है कि आपका रैंक या GATE स्कोर किस रेंज में है उसके हिसाब से अप्लाई करना। अगर आपका रैंक बहुत ज़्यादा है तो आप उधर अप्लाई मत कर देना, क्योंकि उधर फिर आपके चांस मिलने के बहुत कम हो जाएंगे।
Right.
तो आपको पता होना चाहिए, जैसे अगर मेरा रैंक फिफ्टी आता है तो येस मैं IISc में डायरेक्ट एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकता हूँ एंड I get it. तो रैंक जो हो उस हिसाब से अपना फॉर्म फिल अप करना। Do not fill up your form कि नहीं नहीं रैंक मेरा 500 है लेकिन मेरे को IISc में डायरेक्ट एडमिशन चाहिए, तो वो आपका बेसिकली फॉर्म कट हो जाएगा।
Right. Correct.
ठीक है, तो उस हिसाब क्या ध्यान रखना कि आपकी रैंक पे आपको बेस्ट क्या मिल सकता है, गो फॉर that. तो that is why I will say after GATE also, GATE के रिजल्ट्स बाहर आते हैं और आपको लगता है you have a fighting chance, so keep continue continue your preparation in your core field. और एक और चीज, मैथमेटिक्स सबका स्ट्रांग होना चाहिए।
वो सबसे इम्पोर्टेंट है।
IISc के अंदर if you know mathematics तभी आपको एंट्री मिलती है। एंट्री के बाद आपको कोर पूछेंगे, वो that is a different thing. अगर आपको मैथ्स नहीं पता आपको सीधा बाहर भेज दिया जाता है। Mathematics is really really important if I may say for any interview, क्योंकि वो बेसिक चीज आपसे मैथमेटिक्स और आपके कुछ कोर सब्जेक्ट्स का पेपर बना के ही पूछेंगे। तो मैथमेटिक्स हर जगह आएगा, उसको वीक नहीं छोड़ना, बाद में भी प्रिपेयर करो, रिवाइज करो, do that.
तो सर जैसे अब मैंने बताया कि अब हम 2021 की बात कर रहे थे, अब जब 2002 की बात कर रहे हैं हम लोग, तो अब स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन होता है कि सर क्या कोचिंग ज़रूरी है, क्या बिना कोचिंग के प्रिपरेशन कर सकते हैं, कोचिंग से करना चाहिए? तो ऐसा आपका क्या सजेशन है इस मतलब?
देखो, प्रिपरेशन या कुछ भी कॉन्फिडेंस पे डिपेंड करता है।
राइट,
अगर आप खुद को हर मोमेंट पे डाउट करते हो तो मैं कहूँगा कोचिंग के लिए जाओ, क्योंकि वहाँ पे आपको एक Faculty मिलता है जिस पे आप भरोसा करते हो and he will build that confidence in you.
बिल्कुल, Right,
और अगर आपको इतना कॉन्फिडेंस है सेल्फ पे कि यस मेरे को थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा, थोड़ा इधर उधर से देखना पड़ेगा, but I will be able to collect and build a good material for me and I can do it on my own, definitely आप अपनी तरफ से करो।
राइट। तो अ, इस समय पर अब हमें पता है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपनी एमटेक के लिए ही प्रिपरेशन करना चाहते हैं। कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो प्रिपरेशन करते हैं सिर्फ जॉब के लिए। तो ऐसे कौन-कौन से गवर्नमेंट है जहाँ पर वो प्रिपरेशन कर सकते हैं? जैसे हमारे पास अ, हमारे पास जे आर डी ओ का एग्ज़ाम होता है या फिर हमारे पास काफ़ी एग्ज़ाम होता है। तो आपने किस किस के आपने आपने किस किस के लिए अप्लाई किया था, और उसके अलावा अगर आपने नहीं किया था तो ऐसे कौन किस में आप सजेशंस दे सकते हो कि स्टूडेंट्स उनकी प्रिपरेशन कर सकें?
तो आ, मैंने एक्चुअली किसी चीज़ के लिए अप्लाई नहीं किया था। आ, मुझे एम टेक ही करना था, मेरे को पी एस यू में नहीं जाना था, ये क्लियर था स्टार्टिंग से। तो एक आई ओ सी एल होता है जो सी एस में रहता है, बट पी एस यूज़ काफ़ी सारे हैं। But remember one more thing, उसमें इंटरव्यूज़ डेफिनेटली रहेंगे, कई जगह रिटन टेस्ट भी होंगे। एंड जैसे अभी P S Us are being privatised, जो करंट सिचुएशन है हमारा गवर्नमेंट का, उसके हिसाब से I will say कि और स्ट्रिक्ट होती जाएँगी चीज़ें।
राइट, बिल्कुल, राइट, हम्म,
तो मैं ये बोलूँगा कि अगर आप, क्योंकि देखो GATE के बाद तो कोई पढ़ेगा नहीं और रिजल्ट से, रिजल्ट के बाद ही पढ़ोगे आप, रिजल्ट से पहले पढ़ोगे नहीं।
बिल्कुल,
बट अगर आपको लगता है ना कि आप एक डिसेंट रैंक पे आ जाओगे तो GATE के बाद भी I will say थोड़ा थोड़ा कंटिन्यू रखो अपनी प्रिपरेशन कोर सब्जेक्ट्स में, मैथमेटिक्स एंड कोर सब्जेक्ट्स, ठीक है, उनमें अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखो, क्योंकि आप, आपका टच नहीं छूटना चाहिए।
हम्म, राइट, राइट, राइट,
आप ब्रेक लो बट प्रिपरेशन थोड़ी थोड़ी कंटिन्यू रखो।
Okay, so what can you expect in the interview of IISc अपने इसमें?
ठीक है, तो आ, मेरा जब रिटन हुआ, रिटन में मेरे से they asked me questions in aptitude, in mathematics definitely, and some questions from programming, ठीक है।
Right,
तो वो मेरा रिटन था। अभी I think उनका रिटन प्रोसेस भी चेंज हो गया है, now they they are having subjective questions.
after like after two years वो चेंज होता रहता है ऑलमोस्ट, राइट?
जी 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 या तो आपको वो करंट सिनेरियो देखना पड़ेगा। और एक और चीज़, they will provide you proper syllabus कि आपका क्या सिलेबस है, आपको किस में से तैयारी करनी है, और उसी में से वो रिटर्न और इंटरव्यू लेते हैं। ऐसा नहीं होता कि वो बोलते कुछ और हैं और पूछ कुछ और लेते हैं। This will not happen for every branch. अगर आप किसी इंटरडिसिप्लिनरी डिपार्टमेंट में भी जाते हो, for every branch they will ask you के दे मेंशन कि ये ये सिलेबस है इस बार का, so you prepare accordingly, right. तो इंटरव्यू रिटर्न मेरा क्लियर हो गया। So it was a I think टू टू थ्री डे का मेरा ट्रिप था इन IISc. तो जिस दिन रिटर्न हुआ इवनिंग में they gave me the results. Then I came to know कि नेक्स्ट मॉर्निंग में आफ्टरनून स्लॉट में मेरा interview है। तो interview में जाते ही सबसे पहले उन्होंने मेरे से कैलकुलस की एक प्रॉब्लम पूछी।
राइट,
अब कैलकुलस uh, मेरा ट्वेल्थ से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, सो मेरे को इतना प्रॉब्लम नहीं आया, लेकिन वहाँ पे थोड़े बच्चों को आया क्योंकि दे वर इन जॉब, तो वो मैथमेटिक्स में वीक थे और वैसे ही भूल चुके थे।
करेक्ट,
तो I had been teaching also थोड़ा, तो I had the I had good strong hold on calculus. Calculus के बाद दे आस्क्ड मी प्रोग्रामिंग की problem, then had a good discussion on sorting. तो few things that I would like to mention, summarise करूँ अगर मैं अपने interview को, तो first thing is be confident in what you speak. ठीक है, अगर आपको कुछ आता है तो वो बोल दो, अगर नहीं आता तो बोल दो नहीं आता।
right, right,
ठीक है, वो आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि आपको सब कुछ आता होगा, बट उनकी एक्सपेक्टेशन क्या होती है कि आप बोलते हो ना कि मेरे को कैलकुलस आता है।
correct,
अब ऐसा नहीं होना चाहिए कैलकुलस में आपको फंक्शंस के बारे में पता है बट रिलेशंस नहीं पता।
बिल्कुल,
ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए आपको मैक्सिमम मिनिमम वन वेरिएबल का पता, पता है पर टू वेरिएबल का नहीं पता।
राइट,
ठीक है, तो आपको कोई टॉपिक जो आप बोलोगे आपको आता है, ये आपको पूरा डिटेल में आना चाहिए क्योंकि वो उसी में से क्वेश्चन करते हैं।
उतना ही ज़रूरी है, बिल्कुल,
<clears throat> उनको यही जज करना है कि आप जो बोलते हो कि आपको आता है वो आपको कितने लेवल पे आता है, वो उसी में आपको कंफ्यूज करेंगे।
राइट,
तो मेरा interview I think twenty minutes तक रहा था और टेन मिनट्स उन्होंने मेरे से सॉर्टिंग के बारे में ही पूछा।
राइट,
ये sort, different kind of sorting techniques which are there in algorithms, तो उसी पे डिस्कशन हुआ।
right,
तो they were trying to basically confuse me कि ऐसे भी तो हो सकता है, बट I was clear कि ये पॉसिबल नहीं है या ये है। तो ये आपको दिमाग में होना चाहिए। अगर आपको कुछ नहीं आता तो बोलो sir I am not comfortable with that topic, या मैं इतना स्ट्रांग नहीं हूँ, I am strong with the other one और समथिंग।
राइट। तो सर मैंने देखा कि काफ़ी जैसे स्टूडेंट्स हैं, जैसे आपने फॉर एग्जांपल एम टेक के लिए प्रिपरेशन करते हैं, तो दो तरह के स्टूडेंट्स हैं, ऐसे वो जो गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया इसरो इसरो का है या फिर डीआरडीओ का है, और काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एम टेक इसलिए करते हैं जॉब के लिए, राइट। जैसे हमने बोला IISc Bangalore है या बॉम्बे है, यहाँ से लोग प्रिपरेशन करते हैं जॉब के लिए, करेक्ट, राइट।
Corporate job, yes.
तो अब मैंने देखा एक काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो उसके बाद उनको क्लैरिटी नहीं आती कि सर हमें जॉब करना चाहिए या फिर हमें कोचिंग में जाना चाहिए। जैसे आप एक आप, आप पहले अपने कंपनीज में आपने काम किया, काफ़ी टॉप कंपनीज में आपने काम किया, उसके बाद अब आप भी टीचिंग में आ गए हो, राइट। तो ऐसा क्या है, मतलब स्टूडेंट्स को किस तरह से कंफर्टेबल है, मतलब जैसे क्या करना चाहिए उनको, क्या उनको जॉब के लिए करना चाहिए या फिर आगे क्या कर सकते। कुछ लोग पीएचडी के लिए प्रिपेयर करते हैं, राइट, तो पीएचडी क्यों करते हैं, क्यों नहीं करते, मतलब क्या रीज़न हो सकता है?
जी बिल्कुल। तो मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ कहता हूँ कि सबसे इम्पोर्टेंट पता है क्या है, एम टेक एक अच्छे कॉलेज से आपको लाइफ टाइम के लिए एक टैग दे देता है।
राइट, बहुत हेल्पफुल रहेगा,
ठीक है, आपको देखो क्या होगा, ऐसा नहीं होगा कि मैं कहूँगा आप बहुत ज़्यादा आपको पे मिल जाएगी या आप ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरीली परफॉर्म करोगे या आपकी लाइफ बहुत चेंज हो जाएगी। आपकी लाइफ में ना एक छोटा सा मॉडिफिकेशन आएगा।
आपको फ्रीडम मिल जाएगा।
राइट।
तो मैं इसलिए कहता हूँ कि अगर आपका पेपर इस बार अच्छा नहीं हो ना, एक साल वेट कर लो, दोबारा प्रिपेयर कर लो, if you have that capacity to wait, आप दोबारा प्रिपेयर करके फिर GATE दे दो।
हम्म।
क्योंकि एक बार उधर से एमटेक करके आप निकल गए ना, वो tag is there with you till you die.
hmm. Right.
ठीक है, आज भी IISc की एलुमनाइज मीटिंग होती है, कभी कभार हमको बोलता है, बोलते हैं जाने को, if I am there in Bangalore I would like to visit my college and all, तो वो एक टैग आपके साथ लाइफ टाइम रह जाता है।
बिल्कुल।
तो उस जो आपको इन रिटर्न मिलता है ना, उसके रिस्पेक्ट में एक या दो साल और ख़राब करना बहुत छोटी चीज़ है। ये मुझे after coming out of IISc पता लगा, IISc में भी नहीं पता लगा था, बाहर आके पता लगा।
राइट।
तो मेरे एक Faculty हुआ करते थे जिन्होंने मेरे को बोला था, जब तुम IISc के बाहर जाओगे ना तो तुम्हारे को यही होगा, डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंसिएशन ऐसे होगा IISc and non IISc।
Right.
ठीक, तो उस चीज़ का बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहता है। तो आपको क्या होता है उसके बाद ना एक फ्रीडम मिलता है। फ्रीडम कैसा, आप चाहो आप पीएचडी कर सकते हो, आप चाहो आप, अ, जॉब कर सकते हो कॉर्पोरेट में, आप चाहो आप टीचिंग में आ सकते हो।
बिल्कुल।
तो आपके पास इतनी सारी फील्ड्स खुल जाती है जिन पे आप समझ लो आपको एक डायरेक्ट एक्सेस मिल गया कि आप किसी भी छोटे इंस्टीट्यूट में जाओगे, आप बोलोगे you are from IISc and you would like to teach, तो वो आपको बोल देंगे कि यस, क्योंकि देखो आपने एक प्रूफ किया है खुद को by securing that rank, by getting into that college, which is not an easy cheese, uh, an easy task.
तो टीचिंग में भी उनको काफ़ी बिल्कुल बिल्कुल।
अगर ईजी होता तो कोई भी कर लेता, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसलिए इस चीज़ को आगे जाके आपको इसका बेनिफिट हर जगह मिलेगा।
बिल्कुल।
If you want to switch jobs also, जैसे आप कहते हो कॉर्पोरेट से टीचिंग में आना है, जैसे I did, right, तो उसमें भी आपको एक एडेड एडवांटेज मिलेगा। बट ये नहीं है कि आपको बहुत ही ज़्यादा मिलेगा, but you will get some added advantage over others, other students और अदर एस्पिरेंट्स।
करेक्ट।
ठीक है, अगर आप टीचिंग से वापस कॉर्पोरेट में जाते हो तो भी आपको एक एडेड एडवांटेज मिलता है, राइट।
बिल्कुल।
आप पीएचडी कर रहे हो, पीएचडी छोड़ के कॉर्पोरेट में आते हो तो भी आपको एक एडेड एडवांटेज मिलता है। तो वो फ्रीडम आपके पास आ जाता है एक अच्छे कॉलेज के टैग की वजह से।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो sir any last words for the students ऐसा?
So, uh, yeah, I will say for aspirants who are, uh, preparing for 2021, definitely अपना बेस्ट दो, जैसे जितना प्रिपेयर कर सकते हो करो, अपना एग्ज़ाम अच्छे से दो। एग्ज़ाम अच्छा जाएगा नहीं वो आपके हाथ में नहीं है, ठीक है, उस दिन अपना बेस्ट दो और, uh, उसके बाद अगर रिजल्ट अच्छा आता है तो आगे प्रिपेयर करो, गो फॉर गुड कॉलेज और ट्राई करते रहो कि आपको बेस्ट कॉलेज मिले जो भी आपका रिजल्ट आता है उस पर। एंड अगर आपका रिजल्ट नहीं आता तो I will advise if you are serious about M Tech तो एक साल ड्रॉप करो, चाहे कोचिंग करो या खुद तैयारी करो, डजेंट मैटर, एक साल ड्रॉप करो and definitely, uh, you should go ahead and give GATE next year if you know कि आपके पास कैपेसिटी है कि आप टॉप 100 में आ सकते हो, ठीक है। And, uh, students who are from 22, I would say, Start your preparation now, ठीक है, ईजी लेके चलना। I have seen lot of students over burning themselves, ठीक है, मतलब ऐसे करेंगे, देखो ये एक मैराथन है और मैराथन में ना स्टार्टिंग से तेज़ नहीं भागा जाता। आप स्टार्टिंग में वार्म अप करते हो, धीरे धीरे जब आपकी बॉडी ओपन अप होती है then you increase your speed. और आपको पता होना चाहिए कि इस स्पीड के बियॉन्ड अगर मैं इंक्रीज करूंगा तो I will burn my calories more, वो नहीं चाहते आप। तो आपको उतना पता होना चाहिए कि आपको कितना रेस्ट लेना है, ठीक है, और कितना काम करना है, ये ज़रूरी है। एंड 22 वालों के लिए टेस्ट सीरीज जो है आपको कम से कम 45 डेज पहले स्टार्ट कर देनी चाहिए। 30 डेज पहले आपको फुल मॉक टेस्ट स्टार्ट कर देने चाहिए ताकि आपके पास इंप्रूवमेंट्स का टाइम हो एंड में। अदरवाइज टाइम बचेगा नहीं और जो मिस्टेक आप मॉक टेस्ट में कर रहे हो सेम मिस्टेक्स आप GATE के एग्जाम में करोगे, which I will not advise to any. देखो अगर आपने मॉक टेस्ट से कुछ सीखा नहीं तो मॉक टेस्ट देना बेकार है। और मॉक टेस्ट याद रखना, मॉक टेस्ट असाइनमेंट्स नहीं है। स्टूडेंट्स काफ़ी सारे कहते हैं अच्छा सर ये तो हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो दो घंटे में मॉक टेस्ट खत्म कर दिया। अगर मॉक टेस्ट असाइनमेंट होता तो वो मॉक टेस्ट क्यों बनाते, वो असाइनमेंट के फॉर्म में देते ना। अगर वो मॉक टेस्ट दिया उसके पीछे एक रीज़न है, तो वो असाइनमेंट की तरह सॉल्व नहीं करना, उसको एक GATE exam की तरह सॉल्व करना है। तो इस चीज़ को ध्यान देना जब भी आप एक मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करो तो असाइनमेंट नहीं है वो, उसमें आपको ये नहीं देखना ये क्वेश्चन आता है या ये नहीं आता, आपको ये करना है कि मैं maximum marks कैसे ला सकता हूँ। इंट्यूशन को रोल, इंट्यूशन का रोल प्ले होना चाहिए। टीचिंग, सॉरी, जो आपका सिली मिस्टेक्स हैं उनको अवॉइड करना सीखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको मैनेज करनी पड़ेगी जब भी आप एक मॉक टेस्ट देते हो, ताकि सेम चीज़ें आप GATE exam में भी मैनेज कर पाओ।
वेरी नाइस। तो आज हमने काफ़ी अच्छी बातें की सर से भी। आई होप आप स्टूडेंट्स को काफ़ी हेल्प रहा होगा आप सर, सर ने जो सबने यहाँ पे देखा, राइट। तो I hope it was good. Thank you sir, thank you so much for coming.
Yeah, thank you sir, thank you very much.
Thank you so much sir, bye sir, thank you.